देखिए आज अकबार में लिखा है कि प्रधान मंत्री ने कहा है कि अपोजिशन को कंस्ट्रक्टिव्ली सरकार के साथ कोपड़ेट करना जाएए अपोजिशन ने क्लिरली कहा है राजनाठ सिंग्जी का खाञेजी को फोन आया राजनाठ सिंग्जी ने खाञेजी से कहा देखिये आप हमारे स्प्पीकर को सपॉट कीजिए आप आप पूरे opposition ने कहा है कि हम speaker को support करेंगे मगर convention यह है कि deputy speaker opposition को मिलना चाहिए राजनात सिंग जी ने कल शाम कहा था कि वो खारगे जी को call return करेंगे अभी तक राजनात सिंग जी ने खारगे जी का call return नहीं किया है तो मोधी जी कह रहे हैं constructive cooperation हो और फिर हमारे नेता को insert करा जा रहा है तो नियत साफ नहीं है नरेंद्र मोधी जी कोई constructive cooperation नहीं चाहते हैं क्योंकि convention है कि deputy speaker opposition का होना चाहिए और हम ने कहा है पूरे opposition ने कहा है कि अगर convention follow किया जाएगा तो पूरा समर्थन speaker के election में हम देंगे तो यह मैं आपको clarify करना चाह रहा था UPA UPA के समय में हमने दिया था तो मेरा कहना है कि नरेंद्र मोधी जी कहते कुछ हैं और करते कुछ हैं यहीं इनकी formula है यहीं इनकी strategy है और इनको यह बदलना ही पड़ेगा देखे इशू इशू क्या है कि पूरा देश जानता है कि प्रधान मंत्री के शब्दों का कोई मतलब नहीं है प्रधान मंत्री कहते हैं कॉपरेशन होनी चाहिए सब को मिलकर काम करना चाहिए बाहर वो कहते हैं और अंदर कुछ और करते हैं और हमारे लीडर को कहा गया कि कॉल रिटर्न होगा अभी तक कॉल रिटर्न नहीं हुआ है धन्यवाद कॉल रिटर्न होनी तक कि तक कॉल रिटर्न होगाद